स्टार्ट करते हैं एक-ष्रेटे डिस्टेंस एक्स्प्रीषन का मतलब होता है कि बॉड़ी में से वेस प्रॉडक्ट्स को निकालना तो एक्सप्रीषन सारे लिविंग बॉडी इसमें होता है तो अगर हम शुरुआच जैसे आज़िए से शुरू करें तो उपर-उपर से जैसे देखते हैं तो जो भी चीज़ां में टेक करते हैं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वेस्ट निकलता है तो अगर हम एक तरफ देखें तो प्लांट्स फूड कैसे ऑक्टेन करते हैं वाया दाप्राइस ऑफ फोटो सिंथेस इस दोरान य यूज क्या करते हैं कार्बन डायोकसाइट और और इसका बनाते हैं ग्लुकोज और ऑक्सिजन ग्लुकोज यहां पर काम आ जाता है लेकिन ऑक्सिजन इस वेस्ट प्रॉडक्ट उस टाइम तो डे टाइम में ऑक्सिजन इस वेस्ट प्रॉडक्ट तो यह ऑक्सिजन का ही व process of respiration respiration में use करते है oxygen जो की पूरा दिन भर respiration चलता है all day और वेस्ट respiration का वेस्ट बनता है carbon dioxide दिन के time में photosynthesis चल रहा है तो यह carbon dioxide दिन के time में तो use हो जाती यहीं पर लेकिन रात के time पर जब photosynthesis नहीं चल रहा photosynthesis भी light reaction dark reaction है लेकिन दिन के time में जब light reaction नहीं तो फिर यह carbon dioxide release होता है plants को भी excess water जो इनका निकलता है इससे इसको red off करना पड़ता है वाए दा process of transpiration जो पत्तियों से पानी evaporate होता है और फिर इसी pressure के चलते ही पानी फिर roots से उपर की तरह आप आता है इसके बाद plants nitrogen का बहुत यूज करते है plants का जो chlorophyll है यह इसका basic components में है nitrogen तो यह plant body इतनी simple सी body वैसे तो बहुत complex है लेकिन simple इस सेंस में कह रहे हैं कि हमने nitrogen को मतलब absorb करना यह plant के system में नहीं embedded यह system तो nitrogen fixation करते हैं bacteria और यह roots से ऐसे compounds को extract करते हैं तो plants get nitrogen by soil और जब nitrogen का use कर रहे है nitrogen के इस तरीके से compounds का तो waste products निकलते हैं in the form of nitrogenous waste ठीक है तो इस तरीके से excretion in plants चलता है तो अलग-अलग इनके parts से अलग-अलग type of waste निकलते हैं income थोड़ा साथ और ज्यादा depth में देखेंगे जब हम plants particularly discuss करना शुरू करेंगे यहां पर मैं बताने के लिए शुरू किया कि excretion सारे living bodies में होता है और चाहे carbon dioxide stomata से निकल जाए oxygen stomata से निकल जाए water vapor भी stomata से wire transformation transpiration जो solid waste है और जो टाइप of waste हैं कई बार इनके branches में store हो जाते हैं तो ब्रांचे से निकल जाते हैं कई type of waste इनके पतियों में store हो जाते हैं तो पतियों में निकल जाते हैं फलो में store हो जाते हैं महां से निकल जाते हैं कई बार हो gums and raisins के form में बन जाते हैं कई सारे प्लांट्स में तो रबर के जैसे हमें निकलता है स्टेम आप काट दीजे तो एक लिक्विट जैसा निकले लगता है पॉइल्स जो बनते हैं ये भी इसमें भी वेस्ट डाल दिये जाते हैं हमारे लिए यूसफुल है इनके लिए वह वेस्ट प्रॉडक्त है अब यहां से हम गरते हैं एक्सक्रीक्रीशन एड यूमन बीज़् तो यही जो प्रोसे स्टम्नले देखथा है यही प्रोसेस यूमन समय हो रहा है तो हमें रेस्पिरेशन Oreo डले से विश्ट कैसे है यह वाटर तो निकल जाता है वाइद प्रॉसेस ऑफ स्वेटिंग इसके बाद हम न्यूट्रेशन लेते हैं तो यहां से एक तरफ बनते हैं डाइजेस्टिव वेस्ट आंड जो एक्स्ट्रा वाटर जादा पानी आपने पिलिया तो बॉडी में एक्स्ट्रा वाटर भी जो है वो भी एक तरीके साओ वेस्ट है उसको भी निकाला जाएगा अब digestive waste में आते हैं तो पहला तो nitrogenous waste निकलते हैं अलग-अलग basically तीन forms में एक form है urea, दूसरा है uric acid, तीसरा है ammonia इन तीन forms में nitrogenous waste निकलते हैं अच्छा ही nitrogenous waste बनते कहां पे हैं, लिवर में बनते हैं जब लिवर इन dead protein remains को digest करता है, breakdown करता है, जितना भी ये nutrients हैं जो intestines absorb करती है, blood में डालती है, वो सब आते हैं लिवर में और लिवर का ये भी काम है कि जितना भी nutrients आए हैं उनमें जो कुछ चीजें store करके रख ले for future use तो ये जो extra amino acids हैं, इनको जब लिवर change कर देता है glucose में, इस time पे एक product निकलता है जिसको हम कहते हैं यूरिया, और ये यूरिया poisonous है, अगर जादा quantities में हमारे body में यूरिया हो जाए, तो ये poisonous चीज़ है और इसकी वेज़से death भी हो जाती है, जैसे cholera किसी को हो जाता है, तो cholera में death हो जाती है, इसी वज़े से क्योंकि body में यूरिया की quantity जादा हो जाती है, अब कैसे होता है वो हम आगे देखेंगे, body में excess salts, कोई भी चीज़ अगर excess में है तो वो waste है, तो body हमारी excess NACL भी बनाती है, vitamin B and vitamin C भी जब excess में हो जाते हैं, तो इनको भी excrete किया जाता है, इसके अलावा bile pigments, ये भी excretion में आते हैं, और bile pigments किस तरीके से आते हैं, liver जो है, ये बनाता है yellow color का bilirubin, from the breakdown of hemoglobin of dead RBC, जो dead RBCs है, जब इनका breakdown होता है, तो ये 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 बनाता है, और ये ही yellow bilirubin, ये भी excrete किया जाता है, इसका एक पार्ट, ठीक है, तो यहां से clear हो गया कि कुछ respiratory waste है, कुछ digestive waste है, कुछ extra water है, and digestive waste में हमने कई सारे देख लिए, अब यहां पे एक सवाल उठता है, कि हमारा जो urine है और जो हमारा excrete है, ये yellow brown color में क्यों होता है, liver का जिक्राया, bilirubin का जिक्राया, तो फिर यहां से देखना शुरू गरते हैं, एक idea आपक chemicals, इनका काम होता है, oxygen को इधर से उधर कैरी करना, तो hemoglobin इनके इंदर होना चाहिए, तो by default इनका composition ऐसा है, कि जब यह तूपते हैं, तो एक compound बनता है bilirubin, ये bilirubin पहुंचता है liver में, और liver इस चीज़ से क्या useful बना सकता है, तो bilirubin का use करता है liver in bile, जो bile uses हैं, जो की use हो में अभी तक हमने इतना जान रखा है कि ये store किया जाता है, गॉल ब्लाडर में, और इस ताम है digestion of fats, ये yellow green color का होता है bile, थोड़ा सा yellowish green, इसके बाद जब digestion होता है, तो bile comes out of duodenum, अब bile पहुंचता है intestine, intestines में होते हैं, बैक्टीरिया, और ये बैक्टीरिया काम करते हैं, जब bile ruben को ये breakdown करते हैं, तो इससे दो अलग-अलग type of products निकलते हैं, एक product, एक होता है yellow brown pigment, जो की जाके मिल जाता है into our feces, ये हमारे feces को yellow brown color देता है, एक दूसरा product निकलता है euro bilinogen, जो की ये हमारे blood में मिल जाता है, और फिर इसको kidneys जो हैं, जो kidneys हमारे blood को purify करती हैं, ये इसको डाल देती urine, तो यही yellowish color urine में आ जाता है, तो अगर हम कहें कि हमारा excreta yellow brown की होता है, तो उसका basic reason dead RBCs, RBCs से bilirubin निकला, bilirubin का जब breakdown हुआ, तो फिर इससे ऐसे compounds निकले कि जिसकी विज़स से excreta yellow brown होता है, and color of the feces, ये depend करता है कि कितना bilirubin निकल रहा है, and bilirubin के interactions कैसे हो रहा है, body के अंदर, कई सारे चीज़ों पे color of feces change करता है, आप कौन सी दवाई आल रहे हैं, क्या है, आपका body composition, कई इस जगा होता है, ठीक है, तो ये चीज़ clear होगी है, अब excreation हमने अभी तक देखा, ये चीज़, की respiratory waste भी हैं, digestive waste भी हैं, तो इनके अल अलग-अलग organs हैं, तो ये रहे एक excretory organs, तो पहला, अगर हम एक तरफ से देखना शुरू करें, तो respiration से शुरू करते हैं, तो पहला तो होगया lungs, जो की excrete करते हैं, carbon dioxide, एक तरफ होगया skin, इसकिन में है sweat glands, जो की excess water and excess salt को, ये via sweat, ये release कर देते हैं, थोड़ा बहुत uric acid औ हाया sweat निकल जाता है, तो ये तो हो गया respiration का and excess water and salts, अब ये हैं digestion वाली चीद, digestion में शुरूआत liver से आथ करते हैं, liver क्या करता है, detoxify ammonia, जो भी हम खाते पीते हैं, जो भी nitrogenous चीज़ हैं, उसके जो waste बनते हैं, इनको detoxify करता है, और convert कर देता है यूरिया में, ये यूरिया ज जाके मिल जाता है blood में, और blood से स्यूरिया को फिर साफ करती है, हमारी kidneys, और liver का एक और काम है, to break bad cholesterol, और जो blood में कहीं alcohol आ गया, कुछ drugs आ गई, कुछ दवाईया, कुछ भी anything, तो ये liver ही इनको break करता है, और break करने के दोराल, जो भी कुछ waste product निकले, ये liver बनाता है, blood में डा सालता है, and blood को फिर साफ करती है, kidneys, और ये जो यूरिया liver में बना, इस यूरिया को eliminate करने का काम, kidneys का है, और kidneys finally बनाती urine, तो जो urine हमारे body से निकलता है, ये हमारे blood से आता है, rather than हमारे खाने पीने से, खाने पीने से जो भी चीज़े हैं, वो egression में गया, digestive, urine बनता है हमारे blood स अब यहाँ पर देखना शुरू करते हैं, human excretory system, तो ये kidneys वाला system ही basically excretion में आता है, क्योंकि यही हम अलग से पढ़ते हैं, skin, normal से चीज़ है, lungs हम पढ़ चुके हैं, अब यहाँ पर kidneys, तो पहली बात, ये bean shaped है, location अगर देखी जाए, on the either side of backbone, एक backbone के इधर, एक backbone के इधर, और अगर इनका vessel location देखा जा, तो ribs की last का portion जो है, वो आता है kidneys पे, और kidneys थोड़ा कमर पीछे की तरफ होती है, और एक और चीज, right kidney थोड़ा सा नीचे होती है, left kidney के मुकाब, तो अगर हम देखना शुरू करें, तो blood, ये जो red वाली जो आपको ये दिख रही है, blood vessel, यहाँ से blood आता है, इसको कहते है, renal artery, और जो blood आता है, ये oxygenated है, इस वज़े से red से दिखाया जा रहा है, लेकिन इसमें waste है, और kidney इस waste को, ये जो renal artery से blood आया, ये kidney पे पहुंचता है, kidney यहाँ से urea निकाल लेती है, और जो बाकी blood बचता है, वो renal vein के जरिये, वापस से चले जा जाता है, heart की तरह, और ये blood आता कहां से, ये भी heart से आता है, और ये kidney हो गए, bean shaped, और ये urea, ये urine जो कलता है, urine यहाँ सी, ये tube है, जिसको ureator कहते है, ये tube से पहुंचता है, bladder में, bladder में store होता है, इसमें walls होते है, जिससे कि ये back flow ना हो, और जब bladder भर जाता है, तो bladder signal send करता होता है, brain को, और फिर bladder के नीचे होता है, sphincter muscle, कि जब brain signal देता है, कि अब आप urine को, तो ये sphincter muscle है, ये sphincter muscle, जब open हो जाता है, तो फिर urine flow हो जाता है, और ये जो opening है, इसको कहते है, urethra, तो ये basic process है, अब kidney का हम थोड़ा सा detail में आते है, kidney के पहले outer parts जैसे हम देखत है, तो यहां से जो red है, ये है renal artery, blood कहां से आ रहा है, from dorsal iota, iota का portion जो की dorsal यानि की नीचे की तरफ, तो हाट से नीचे की तरफ blood भेजा गया है, dorsal iota, ये red वाला जो blood vessel यहां से आप देखिए, कि blood जाएगा kidney में, सब चीज़े urea filter हो जाएगा, urine निकल जाएगा, और जो filtered blood है, वो आएगा renal vein से, ये renal vein कहां जा रहा है, तो inferior vena keva, heart का वो portion, body, lower body से blood heart में आ रहा है, inferior vena keva, ठीक है, अब ये तो process रहा है, अब देखना शुरू करते हैं, तो एक है renal capsule, renal capsule ये outer जो covering है इसकी, इसके बाद जो kidney के बाहर वाला portion है, outer area, ये थोड़ा सा dark भी है, इसको हम कहते हैं, cortex, ये cortex बार बार जिक्राएगा, बाहरी portion को हम cortex कहेंगे, और inner portion जो है, जो inner portion, इसको हम कहेंगे, medulla, ये जो आपको देख रहे हैं, ये सब inner portions, ये थोड़ा सा light है, ठीक है, तो ये medulla है, और हम देखते हैं, कि ये जो cortex है, cortex का portion ये अंदर की तरफ आया है, थोड़ा-थोड़ा सा, ठीक है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, कॉल्टेक्स का portion अंदर की तरफ धुसा हुआ है, कि मतलब छत का portion है, और वो नीचे तक आया है, एक column बनाया है, फिर से उपर चला गया, ऐसे columns को हम कहते हैं, renal columns, तो ये तो outer part हुआ, और अंदर की तरफ ऐसे pyramids आपको दिखेंगे, जिनको हम renal pyramids कहते हैं, ठीक है, nephron, जो unit of इसका kidneys है, वो इस तरीके से arrange रहते हैं, कि उनका जो head है, वो cortex में रहेगा, और जो down है उनका portion, वो इधर रहेगा medulla में, ठीक है, तो उपर उपर से ये चीज़ clear हुई, और ब्लड फिर, ये यो urine जो है, urine निकलेगा, tube called ureter, ठीक है, तो अब भी हमने outer portions देखे हैं, kidney के, और ये इसी वज़े से कर रहे हैं, कि आपको एक ही कर के चीज़े याग, ठीक है, तो यहाँ पर सब clear है अभी, renal capsule, बाहर का area cortex, और बाहर का area dark है, अंदर का area medulla, अंदर का area light है, और renal columns, और ऐसे pyramids हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, जैसे यहाँ दिख रहे हैं, तो ऐसे pyramids हैं, अब यहाँ से kidney का जैसे हम देखते हैं, working, तो kidney, बनी है made of nephrons, blood आता है kidney के अंदर, इससे waste निकल गया, blood वापस चला गया, और जब आप kidney पे zoom in करेंगे, तो आपको nephron मिलेगा, अभी फिलाल, इसमें और कुछ चीजे देखते हैं, तो शुरुआत जैसम देखते हैं, renal artery से blood आया, renal vein से blood निकल गया, waste निकल गया, urator से, ठीक है ये तीन चीज़ों ने देख लिया, अब एक एक करके बाकी चीज़े देखते हैं, ये है renal cortex, ये जो outer dark एरिया है, ये जो inner light area ही है, ये जो पूरा ये, ये है renal medulla, ठीक, इसके बाद, ये हैं जो ऐसे, pyramidal shape आपको देख रहे हैं, ये है renal pyramids, ये striped substance है, जो की pyramids में भरा गया, nephrons मिले हैं, तो ऐसा striped substance आपको दिखे गए, कि कुछ ऐसा substance है, microscope में देखेंगे, तो आपको nephron देखेंगे, nephron, nephron cells हैं, और ये substance है, तो cells obviously microscopic हैं, तो वही वाली बात है, कि हमारा दिल, अगर आप देखेंगे, ये हमारा दिल है, microscope से देखेंगे, तो आपको cardiac cells दिखाई देखेंगे, तो इसके बाद, ये हो गया renal columns, ये fibrous capsule हो, एक outer covering, अब यहाँ पर ये है renal papilla, ये जो pyramids है, इन pyramids का apex, apex का मतलब होता है, जो top है, ये top, जो है ये वाला portion, ये जैसे आप कह सकते हैं, ये है renal papilla, इनका top, ये यूं करके यूं आए है, तो इनका top, अंदर की तरफ है, और ये medulla वाले portion में आ रहा है, अब इसके बाद, ये चीज हम देखते हैं, कि waste कहां से बना, ये pyramids का जो apex है, यहां से waste आ रहा है, और waste इस तरीके से collect हो रहा है, जो white वाली चीज आप देख रहे हैं, ये waste branches से collect हो रहा है, collect होते होते, ये यहां तक आया, और यहां पर चीज है, ये जो ये portion कि जहां से branching शुरू है, इसकी waste वाले इस ट्री की, इसे waste का tree के जैसा कह सकते हैं, इसे हम कहते हैं, हाइलियम, ये होता है notch, और फिर यहां से branching, कह लीजे, notch से शुरू होती है, waste के tubes नहीं कि, यहां पर waste का tube, वो एक चीज है, तो यहां पर बन जाता है ureter, kidney में, अब अगर full kidney देखें, तो इधर वाला portion, cortex हो गया, इधर वाला portion, जो portion, ureter से जुड़ा है, इसे हम कहेंगे renal pelvis, ये portion करीब, तो यहां से बनेगा न, ureter, यहां से पतली से tube हो गई है, यहां लेकिन अभी tube का एक मोटा हिस्सा है, और यह kidney से इधर जुड़ा है, तो kidney के अंदर ही है एक तरीके से, मतलब technically वैसे अंदर ने, लेकिन kidney आप मानेगे, तो यहां तो water मानेगे, इधर cortex, इधर pelvis, तो कभी pelvis बोला जाए, तो यानि कि इस तरफ की बात हो रही, cortex यानि कि उस तरफ की बात हो रही, medulla यानि कि इसका ये beach वाले portion की बात हो रही, और ये major calinx, minor calinx, ये इसकी branches है, ये जैसे एक stem, stem के बड़े branch, ये हैं बड़े branch, और ये बड़े branch फिर से branch हुए हैं, तो minor calinx, ये waste के चीज़े हैं, कि blood आया, और यहां पर nephrons लगे हुए हैं, तो nephrons, blood को filter करेंगे, और waste यहां पर जमा करते रहेंगे, तो सारा का सारा waste in white वाली जगहों से, एकठा होके आते रहेगा और निकल जाएगा, अब यहां पर हम देखते हैं, process of urine formation, तो ये है, artery, blood, heart से आया है, और फिर चला जाएगा, यहां से, वैसे तो ये nephron ऐसा देखता है, लेकिन ये टेढ़ा मेडा सा tube है, तो बेटर है कि हम इसका process आप ऐसे एक बार समझ लें, process क्या हो रहा है, फिर हम nephron के structure के अंदर जाएगे, इस artery से, इस तरीके से tube निकलती है, ये tube फिर तूटती है, capillaries में, पतले-पतले capillaries, और capillaries का एक ऐसा knot के जैसा है, मतलब knot है पूरा एक, और फिर ये knot निकलता है फिर यहां से, तो इधर blood जहां से आया, इसको हम कह सकते हैं, efferent rtol, renal artery से जो जुड़ा है, efferent rtol, यहां पर अगर हम देखें, तो ये रही renal artery, इस renal artery से, और इसमें भी branching हो रही है, ये किसी और nephron से जुड़ा है, ये branch किसी और nephron से जुड़ा है, वो आगे बढ़ता जा रहा है blood, और हर branch के साथ एक nephron उसे मिल रहा है, ये वाला nephron इस branch से आया, तो ये है efferent rtol, blood enter कर रहा है, यहां पर मिला एक knot, अब ये जो tube है, ये पतली है, और इधर की tube मोटी है, तो ये पतली tube है, अगर आप ये experiment के जैसा pipe के साथ भी कर सकते हैं, एक तरफ पतला pipe लगाएं, एक तरफ मोटा pipe लगाएं, पतले pipe में जादा pressure होगा, और ये घूमा भी खूब है, तो इसकी वरे से यहां pressure बहुत ज़्यादा है, और दूसरी बात, ये जो capsule है, जिसको हम glow merulous capsule कह सकते हैं, और ये capillaries को हम कह सकते हैं, glow merular capillaries, इसको हम ने term दिया glow merulous, इसको term दिया glow merular capsule, ये इस तरीके से बना है, कि ये थोड़ी बहुत चीज़ें, बहुत पतला सा होता है glow merulous, ये है जैसे glow merulous, ऐसा एक hollow football के जैसा है, ठीक है, ये glow merulous, और ये इस तरीके से इसकी जो walls हैं, वो कुछ ऐसी सी हैं कि यहां से जो पतले particles हैं, मतलब छोटे particles size में वो निकल जाएंगे और बड़े particles रह जाएंगे, ठीक है, तो ये चीज़ यहां पे होती है, जो छोटे size के particles हैं, वो सब के सब निकल जाएंगे, बड़े particles यानि कि blood cells and protein cells, glucose, ने glucose तो इधर छोटे particles में है, प्रोटीन सेल्स and red blood cells ये रह जाएंगे सिर्फ और ये निकलेंगे किस से, एफरेंट आल्टीोल से, और ये एफरेंट आल्टीोल फिर चलता रहेगा, यहां पे हमने जितने भी छोटे size के particles हैं, वो अलग कर ली हैं, छोटे size के particles में useful products भी हैं, वेस्ट products भी हैं, अब आगे साथ में क्या होता है, इसे हैं कहते हैं re-absorption, ये से तो कहा गया ultra filtration, हमने filter कर लिए, बड़े particles जाने दिए, छोटे particles सारे रख लिए, यहां पे जितने useful particles हैं, वो re-absorb हो जाएंगे, और ये बड़े particles के साथ, useful particles, चोटे size के भी मिल गए, इसके साथ साथ जो कुछ और चीजें हैं, वो इसमें फिर से चली गएंगे, कौन सी चीजें, जैसे creatin, कुछ और ऐसे ions हैं, वो भी re-absorb हो गए, तो यहां पे इस वाली tube में क्या बचा, सिर्फ waste बचा, और यहां से blood आया, छोटे particles अलग हो गए, बड़े particles अलग हो गए, छोटे particles में जो useful थे, वो दुबारा से blood में मिल गए, तो blood filter हो गया पूरा, तो यह process तो पहला, यहां पे जो ultra filtration के बाद जो product बचा, इसको हम कहेंगे, ग्लो मेरिलर फिल्ट्रेट, ठीक है, वाटर और छोटे particles, जो प्रोटीन के size के comparison में छोटे हैं, यह निकल जाते हैं, वायदा pores of ग्लो मेरिलस, इसके जो छोटे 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 छेद हैं, इसके बाद यह जो आगे के time में होता है, tubular reabsorption, यहां से tube शुरू होती है, तो tube में reabsorption हुआ, and last का portion है tubular secretion, tube से कुछ और जो चीज़े हैं, जो waste हैं, वो secret हो जाते हैं, तो यह reality में कुछ इस तरीके का देखता है, तो renal artery हो गया, afferent RTO हो गया, यहां पे इस तरीके का knot बनेगा, glomerulus जिसे कहते हैं, और इक glomerulus किसके अंदर हैं, एक hollow box है, ठीक है, तो इससे फिर निकला, यह हो गया glomerulus, इससे जो यह निकलेगी इसको कहेंगे afferent RTO, खून आएगा कहां से, afferent A से, जाएगा कहां से, E से, अब इसके बाद जितना भी useful चीजें हैं, वो सब छोटे size की useful चीजें, यहां से आ गए, यहां पर bowman's capsule खता में जो border आपको देख रहा है, यहां से tube शुरू है, ठीक है, ट्यूब को भी यह बड़ी सी लंबी सी ट्यूब है, इसको भी हमने तीन हिस्सों में divide किया है, पहला हिस्सा इसका यहां तक रहा करें, तो इस इस्से को हमने नाम दिया, यह, proximal convoluted tube, proximal का मतलब नस्दीक, किसके नस्दीक, आल्ट्री, जो इधर के डिरेक्शन में है, जो थोड़ा इसके पास में है, proximal convoluted का मतलब टेड़ा मेड़ा, तो two-third of the water absorption इसी में हो जाता है, reabsorbs two-third of water, salt and glucose, यह proximal capillary tube में है, मतलब convoluted tube में है, इसके बाद, यहाँ से tube नीचे की तरफ जाता है, और यह जो portion है, यह सब cortex में, kidney के cortex में, यहाँ तक जाता है, यह medulla में, थोड़ा बहुत absorption यहाँ पर हो जाता है, absorption के साथ-साथ ही इसी में blood मिलता जाता है, फिर से tube उपर आती है, cortex portion, और फिर इस तरीके से collecting duct आता है, इसको नीचे वाले portion कुम कहते है, loop of enlay, इसके बाद, यह loop of enlay यहाँ तक में खताम है, फिर आता ही है, distal convoluted tubule, तेड़ी मेंडी से tube जो की थोड़ा दूरी पे है, और फिर यह पूरा collecting tube, यह जो collecting duct है, और इसको हम कह सकते है, descending limb जो नीचे जा रहा है, इसको हम कह सकते है, ascending limb, blood आता है, यह वाली जो tube है, यह पतली है, it is narrow, तो इस वज़े से ज़ाधा pressure है, तो efferent artiol से निकलने पर यह पहुंचता है, glomerulus, यहाँ पर हो जाता है, ultra filtration, यानि कि जितना भी liquid portion है, वो liquid portion सारा करीब निकल जाता है, इसमें urea, यह जो waste है, वो भी है, useful चीज़े भी है, glucose, amino acids, water, फिर यह glomerulus से पहुंचता है, tubule में, tubule में useful things absorb हो जाती है, बचता है सिर्फ urea, और फिर यह efferent से तो यहाँ निकली गया था, और फिर यह सब absorb होता चला जाता है, and blood goes back एक तरफ और एक तरफ waste निकल गया, यह more pressure में है, यह वाला less pressure में है, क्योंकि यह wider होता है, तो यह basic process हो गया, इनके कुछ और points देख लेते हैं, तो यह जो bowman's capsule है, यह bowman's capsule यह बहुत thin walled होता है, obviously, तभी filter कर पाएगा, single cell epithelial cells का है, जैसे कि आपको दिखाएं, यह, यह wall of glomerulus है, मतलब यह bowman's capsule, पतला सा है, कि blood आए, तो small particles सबके सब निकल जाए, यह एक hollow ball के जैसा है, bowman's capsule, hollow ball ऐसा, कि हमें सब figure 2D में बने हैं, लेकिन reality में 3D, वो एक चीज हाई, वो एक battery जैसा होता है, यह cell जैसा होता है, कुछ ऐसा सा, वो एक oval type की, oval गया मतलब rounded ही, कुछ ऐसा ऐसा है, पॉलो बॉल है, एक तरफ यह जुड़ा है, क्यूब से, कि bowman's capsule, यहां से, क्यूब से जुड़ा है, glomerulus, यह knot of capillaries है, और इन दोनों का, glomerulus और bowman's capsule, इन दोनों की combination का हम कहते हैं, malphigian capsule, यह renal capsule, 1 और 2 के हैं, bowman's capsule and glomerulus, यह चीज़, इसके बाद PCT, proximal convoluted, PCT, nearer to bowman's capsule, यह cortex में लाए करता है, cortex, और अब आपको यहां, visualization बेटर होगा, किस तरीके से, यह arranged हैं, इस तरीके से, और loop of Henle, नीचे टकाता है, medulla तक, यह जो आप देख रहे हैं, इसने deposit किया, कहीं, मतलब यहां तक खरीब आ रहा है, medulla तक, और फिर उपर गया है, वापस, और फिर उसने collecting duct में दिया है, और ऐसे कई सारे collecting duct मिल के, यहां पर base में, फिर एक बड़ा duct बना रहे हैं, जो कि फिर और बड़े duct से मिल रहा है, जो कि फिर और बड़े duct से मिल रहा है, और यह PCT, इसी में two-third of the things, useful things, यह absorb हो जाती है, थोड़ी बहुत चीज़े loop of handle में absorb हो जाती है, और distant convoluted tube, यह भी cortex में लाए करता है, और फिर यह एक तरफ जुड़ा है, collecting duct से, जो कि होता है, medulla में, तो इस तरीके से यह लाए कर रहा है, kidneys में, loop of handle runs in medulla and returns to cortex, medulla से यह वापस से फिर cortex की तरफ घूम जाता है, और आप beauty भी देख सकते हैं कि कितना marvel है यह, और किस तरीके से हम microscopic scale में जा रहे हैं है, तो renal artery, यह बड़े artery, branch bunny, और बनी segmental artery, यह segmental artery फिर branch बनी और बने lobular artery, lobules हैं, इसके अंदर फिर interlobular artery फिर branching हो लिए हैं, और फिर जो artery बनी हैं, वहाँ से फिर afferent artery उलाया है, branch का branch, फिर branch मतलब वो यह tree के जैसा है, और nature में हर चीज ऐसा, इस चीज को fractals कहते हैं by the way, एक ही चीज में अगर आप देखें तो वो अपने, फुल चीज को resemble करने की हैं, और nature ऐसा ही बनाए, तो खैर अभी तक यह सब clear है, यह distal, जो convoluted tube है, इसके बारे में एक और point है, यह walls जो हैं भी secrete करती है, chemicals like pencilline, या कुछ potassium, या other drugs, जो नहीं जा पाए उस time के, उनको भी यह reabsorption वाला जो process है, यह C, pubular secretion, तो यह DCT का हिस्सा है, और यह जितना भी urine collect होता है, collecting duct में जाता है, collecting duct में peristalsis movement होता रहता है, यह urine का नीचे तक flow होता रहे, और यह sphincter muscle तो आपने देखी लिया था, और जब urine pass होता है, यूरेथ्रा से तो इस process को micturation कहते हैं, micturation, अब यहाँ पर आता है characteristics of urine, normal urine, तो amount, 24 घंटे में 1-2 लीटर करीब करीब, और यह depend करता है, कि आप कितना पानी पी रहे हैं, और कितना water loss हो रहा है, अगर आप ज़ादा पानी पीएंगे, जादा urine निकलेगा, मतलब यह balance है, जितना पानी पीएंगे, पानी कितना sweating से निकला, जादा पानी पीएंगे, sweating कम है, तो urine जादा निकलेगा, पानी कम पीए, sweating जादा है, तो body जितना भी water है, उसको जादा रिये抑शोंब करेगे, तो urine कम निकलेगा और जब कम निकलेगा तो concentrated निकलेगा और color क्या हो है straw and amber हलका सा yellowish और अगर darker color का है तो यानि कि जादा concentrated है और urine का optimum color clear होना चाहिए हलका सा yellow रहे normal है लेकिन जादा yellow नहीं होना चाहिए जादा yellow का मतलब पानी की कमी है शरीर में it should not be cloudy clear बिलकुल specific gravity one क्या सपास है one से थोड़ा सा जादा है ठीक है और specific gravity का मतलब क्या it is the measure of dissolved material in urine urine में कितना जादा material dissolved lower the value more dilute the urine जितना concentrate होगा value बढ़ेगा pH क्या है slightly acidic हलका सा acidic composition 95% water 5% urea other product salts यह सब चीज है 95% लेकिन water इसमें nitrogenous waste किस form में urea uric acid and creatine और urea कैसे बनता है from amino acid metabolism creatine from muscle metabolism and uric acid from nucleic acid metabolism अभी सिर्फ नाम आया है 11th में यह chapter फिर से आएगा और फिर यह सब भी होगा आपके तो अगर quantity के sense में देखें तो यूरिया 2.3 ग्राम्स पर लीटर कितना होता है यूरिया ग्राम्स पर लीटर क्रियाटन कितना होता है 1.5 यूरिक acid 0.7 sodium 9 ग्राम पर लीटर potassium chloride 2.5 ammonia 0.6 ग्राम पर लीटर ओडर इसकी महक कैसी है strong foul smell और foul smell जो है वो किस वज़े से है ammonia के presence में and bacteria अगर आप ammonia आपके कभी आप यह सूंगे है उसे तो बिल्कुल ऐसी toxic सी smell आएगी कि जिसे public washrooms में आती है हां तो जो public washrooms जो साफ नहीं है और जो एक intense smell आती है वो ammonia के presence की वज़े से आती है टेस्ट तो यह urine का काम waste, urea and salts तो टेस्ट obviously इसका saltish होगा और कई बार sweetish हो जाता है जिन लोग को diabetes होता है diabetes में क्या है, body में blood glucose level बढ़ जाएगा, blood glucose, glucose तोड़ा मीठा होता है तो इसका जो saltness है उसको overpower कर देगा तो किसी को diabetes है तो उसका urine sweetish होगा, more glucose, low insulin और कई बार tasteless और tasteless urine का क्या मतलब salty होना चाहिए था कुछ मेठा आया है, तभी tasteless हुआ है, कुछ तो change हुआ है तो इसमें tasteless के sense में ये भी हो सकता है कि आपने बहुत water intake किया हो कि concentration बहुत कम हो गया हो, जब urine बिल्कुल white सा निकलता है तो आप कह लिजे कि saltness बहुत कम हो जाती है और इसका एक और reason low ADH, ADH एक hormone होता है जो कि इस चीज को govern करता है कि kidneys कितना पानी reabsorb करेंगे अगर जाधा पानी kidney ने reabsorb कर लिया तो urine कम होगा और कम water में इतना यूरिया यूरिया तो उतना ही है कम water में उतना यूरिया घोल दो तो बहुत गाड़ा है जाधा पानी में उतना यूरिया घोल दो लाइट है और यह टेसलेस किस सेंस में होता है diabetes incipit does यह भी एक condition तो वही चीज डायबेटीस जब होता है तो saltish taste हटता है इसका तो यह तो है normal things एक healthy आदमी के urine में क्या होता है अब abnormal things in urine कि urine में कभी कबार blood cells आते हैं कि कभी कबार घून सा दिखाई दे रहा है urine में तो यह बीमारी क्या है the material यह बीमारी होती है इस बीमारी में किसी infection की वज़े से या kidney में stone की वज़े से या tumor की वज़े से blood मिलने लग जाता है urine kidney का blood कहीं कहीं पर urine में मिल रहा है तो आपकी urine में blood आ रहा है इसके लावा glucose यह तो हमने देखा ही कि जब diabetes होता है तो इस sense में extra glucose आ जाता है तो यह extra glucose इस condition को हम कहते है glycosuria कि जब excess glucose मिलता है urine में इसके बाद urine में हो सकता है albumin proteins भी abnormal quantities में आ रहे हैं due to जिल लोग को high blood pressure होता है तो जो चीज़े नहीं भी आनी चाहिए थी blood में वह आ रही है क्योंकि blood pressure बहुत है ठीक है इंक्रीज़ पर्मियबिलिटी ऑफ बोमान स्काप्सूल मतलब वह चन्नी है वह चन्नी में पर्मियबिलिटी अगर बढ़ जाए वह लेयर अगर घिस गई है तो जो चीज़े फिल्टर नहीं भी होनी थी वह भी होने लग गई तो हो सकता हाई बलट प्रशर के ब्लड काई बहुत जादा है या तो फिर ब्लट प्रशर ठीक है लेकिन इसकी वह पर्मियबिलिटी बहुत बढ़ देए तो किसीभी केश में एल्बूमिन प्रोटीन्स जो ब्लड में है वो भी यूरेन में आने लगते हैं आल्बूमिन प्रोटीन्स पास्ड आउट बाइल पिगमेंट्स आ सकते हैं यूरेन में तो जब किसी बाइल बहुत सारे अलग-अलग चीजों का मिक्स्चर है तो पिगमेंट बस बोल दिया गया है उससे कि बाइल के किन चीजों का एक ये मिक्स्चर है अगर आप इसको कहें कि अच्छा पिगमेंट कौन सा है तो फिर ये बहुत फिर डेप्ट वाली चीज़ आप जैसे बाइल में हि हमने अभी discuss किया कि बाइल का एक कॉंपनेट है बी रूबिन बने टूटता है तो कुछ बना है बिलीयू बन के दूसरे तूपने से यूरि फिब्लियों गीन जो भी बना थां उच्छ एक तो कितनी सारी छीजlà şekilde जाकरो एक चीज बन रही है तो कुछ कूछ बाइल प पास आउट हो रहे हैं तो यूरेन का कलर और चेंज हो सकता वो फिर डॉक्टर वाली बात यह वो डॉक्टर जाने की क्या है क्या और इसी वज़े से एक्चुली जितनी बायो है वो बायो तो आपको पढ़ाई जा चुकी है तो 11-12 बायो में या च्छे साल इंबिएस में और कि इसलिवत तक की बायो एक ऐसा सब्जिक्ट है कि 10 तक की बायो में सब आ चुका यह टेन तक की फैस्ट्री में वहां पर पढ़ेंगे बायो बायोजी वही है बस अब डिफरेंस बसे ही बचाए कि हम six last में photosynthesis आया plant uses sun to make their own food 9th में photosynthesis आ रहा है तो आप अभी इस लेवल पर चल रहे हैं कि जिक्र हुआ है light reaction dark reaction का और यह सब 12th 11th में फिर photosynthesis आएगा फिर वो दार की reaction कैसे होता है उसका equation आ रहा है फिर और डिप्ट में आ रहा है बायो में जब photosynthesis आएगा mbbs उसका फिर अलग कोर्स है जैसे mbbs की किताब में हमेरे पास रखती है कभी देखना चाहें तो आप देख लीजेगा तो यह abnormalities है diabetes कजिक्रा है तो diabetes के बारे में जैसे बताएं insulin एक ऐसा hormone होता है जो एक चाभी के जैसा है मतलब in the sense nature में सब चीजे shape पे depend करती है shape क्या है तो जो blood में glucose है यह glucose cell को चाहिए लेकिन cell ऐसा नहीं कि पूरा खुला हुआ है खुला हुआ तो खतम हो जाएगा कोई के जैसा है कोई चीज खुद से आ जाए लग जाए तो उसके लिए जैसे दर्वाजे खड़किया होती है और वह particular किसी एक चीज को एंट्री देगा बाकी चीजों को एंट्री नहीं देगा तो कुछ आपको यह mechanism चाहिए कि वह glucose को खिड़की खोल सके glucose कंदर ले सके वरना glucose तो जा रहा है उसे पता ही नहीं चल रहा है क्योंकि वह चीज पॉसिबल नहीं हो पा रही है तो इंसुलिन एक ऐसा हॉर्मोन है जो कि इनके receptor cells में लग जाता है तो glucose को बाइंड कर लेता है और glucose चला जाता है बॉडी सेल्स में यह इंसुलिन का काम है तो इंसुलिन कभी भी आएगा तो it helps in the breakdown of glucose ऐसा सा कुछ होता है और helps in breakdown का क्या मतलब आप वो किले में आपके सामने से glucose बहके चला जा रहा है लेकिन आप glucose तोड़ नहीं पा रहा हो प्रॉब्लम क्या है glucose अंदर नहीं आ पा रहा है और अंदर लाने का काम इंसुलिन का है तो helps in breakdown कैसे कि लुकोस जो ब्लड से जा रहा है उसको मतलब जो छूटे वे जा रहा है वह अभी खिड़की खुल के अंदर आ नहीं पा रहा है वह खिड़की खुल के अंदर लेने का काम इंसुलिन के चीज में शुरुआत ऐसे होती है कि ऑच है इंसुलिन बनता कहां करिया तो पैंक्रियास को यह जाथा इंसुलिन जब बनाते हैं जादा इंसुलिन होगा तो इतनी सारी खिड़कू में बहुत ख़ट खुलते खुलते अंदर ग्लुकोस आने लग जाएगा तो जब पैं वो इंसुलिन रिजिस्टेंस बनाते हैं कि हर इंसुलिन को खिड़की खोलने का वो नहीं हो कुछ इंसुलिन रिजिस्टेंस बन रहा है तो इसके चलते हो रहा है इंसुलिन जो पैंक्रियास है वो जो फील करता है इंसुलिन कम बन रहा है या ग्लुकोस लेवल कम हो रहा है क क्योंकि जब glucose आही Current तो सेल्ग्लो कोस ब्रेकडाउन नहीं गर पाएंगे तो ज़ादा इंसुलन बना रहा है और यह ज़्यक्द इंसुलिन रिस्स बना रहा है अब इसके चलते क्या होता है जब इंसुल इंसुलन रिस्टेंस बहुत जाद ठीज हो गया तो बल्ड में इसी तो जिस तो act ह होती इंस्लिन ज्यादा बना रहा है और इंस्यॉलिन रिट्रस फंग बन रहा है已经 ब्लड विकुलती अब्रब को लोगुषे तूट में रहे है आगे जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता है यह के तरो ट्रीद का कर दिएन और इंसुलिन कि आप ये तीन इंसुलिन आएंगे तब खुलेगी पुछ इस टाइप का आप अनलाइज करें बाइलोजिकली गलत स्टेट्मेंट दे रहा हूं लिकार इस सेंस में आप इंसुलिन रेस्टेंस को समझने कोशिश कर सकते हैं ज्याद इंसुलिन चाहि नहीं मिलेगा तो आप इंसुलिन एक्स्टर्नली लिए वह प्रॉसेस मेच और फेज ऑफ डाइबेटीज में शुरुआत कैसे होती इंसुलिन जाधा बन रहा है पैंक्रियास जाधा काम कर रहा है तो यह डाइबेटीज है इसके चलते ब्लड में ग्लुकोज लेवल बढ़ जाए और ब्लड में ग्लुकोफ लेवल जब बढ़ गया तो भी दिक्कत है व्लडवेसल्स के लिए बहुत ज़्यादा और ग्लुकुज Liवल कम है तो भी दिक्कत है कि नॉर्माल ग्लुकोफ लेवल ब्लुकोस जितने चाहिए उतने हैं हाई ब्लड ग्लुकोस जादा ग्लुकोस है और लो इंसुलिन होगा तो ग्लुकोस जादा ही होगा अच्छा ग्लुकोस जादा होगा तो इसकी वेज़े से बहुत दिक्कते आएंगी तो यह चीज रही यह तो डाइबटीज के सेंस हमने देखा इसके बाद हमने बिलिरुबि लिवर का जिक्र किया तो यही से आता है जॉंडास जॉंडेस पीलिया जिसे कहते हैं तो यहां पर क्या होता है due to anything कि मतलब लिवर में सूझन है लिवर में कुछ गडबर हुई है due to anything कई सारे इसके causes हैं तो लिवर का जो बाइल है बाइल जादा मतलब वो रिलीज हो जा रहा है और इस सब के चलते यह बाइल का ही जो यलोई कलर है यह हमारे स्किन तक पहुंच रहा है तो यह आपको पीलिया जैसा देख रहा है वो और वो इंडिकेट कर रहा है कि लिवर में कुछ गड़बर है तो आप इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करिए तो ब यौँ कि योन्डिस होता है तो अल्ठा वंइल्ट लाइट में इनको रखा जाता है और अल्टर वॉयलेट लाइट की वज़े से क्या होता है जौन्स क्यूं बन रहा है absor कि बिली प्लेरूबिन कर गश्रेमिकल स्ट्रॉक्ट्चर है जब लाइट पड़ती है तो ultraviolet light energy यह कुछ इस तरीके का है कि ultraviolet light की जब energy आती है तो यह थोड़ा सा energetic हो जाते हैं outer shells में चले जाते हैं और जब यह energy lose करते हैं वापस से कुछ अपने normal level में आते हैं तो इनका configuration change हो जाता है अगर आप देखें कितने atom bile में हैं उतने ही atom इसमें भी है यह वही चीज है कुछ अलग से आके जुड़ने गया चला नहीं गया मतलब वह केक के जैसा समझे कि वह एक energy आई केक मतलब वह अलग shape में आ गया लेकिन अब जब वह energy चली गई तो original में नहीं है वह अपने दूसरे एक form में वही चीज है exactly उतने ही atoms लेकिन अलग shape में लग गया है तो atomic lever पर वह अलग shape में लग गया है तो आप अगर उस दुनिया से बाहर इस दुनिया में आए तो जो combined और यह 11-12 की chemistry है कि यह मतलब इसको stereomerism कहते है stereochemistry वे से थोड़ा बहुत आपकी में introduction थोड़ा सा आएगा लेकिन आइसो मेरिजम्स में कि जैड आइसोमर बन रहा है जैसे लिखा भी है जैड आइसोमर वही मतलब एक structure है उन्ही आइटम्स हैं लेकिन बस उनका form बदल गया थोड़ा था form in the sense कि यह इस तरफ राइट साइड लगे थे यह चीज़े इधर से इधर आगें तो और बस atom एक वह एक structure वह structure से बनने वाली चीज़ हो सकता है बिलकुल अलग properties हों से जैसे glucose ग्लुकोज हम जनरली बोलते है आइटम्स बस एक functional group जो उसका एक बंच कहीं और लग जा तो ग्लुकोज वह बन जाता है लीवो फॉर्म ग्लुको एल वह अगर आप खा ले तो आप की एनर्जी जाएगी आप और ठके फील करेंगे लेकर उसका यूज नहीं होता तो कोई sense नहीं उसका ग्लुको एल इसी कोई नहीं आता है ग्लुकॉन डी जानते है डेक्स्ट्रोफां ठीक है तो वही चीज़ ग्लुकोज में इतना हमें दिखाई देता है कि वही मॉलिक्यूल है लेकिन बस उसका शेप थोड़ा चेंज हो गया तो बिलकुल अलग प्रॉपल्टी हो अब यहां पे आता है regulation of urine output यह नेक्स क्लास में देखेंगे और अगले और यह चाप्टर खतम है सक्के लिए पांच मिनट का है बस 5-10 मिनट और फिर हम करेंगे questions इस चाप्टर के और फिर आगे फिर आगे बढ़ेंगे फिर आगे हम जाएंगे nervous system में जो की आप कह सकते है control coordination उसका पूरा पार्ट है कि चलिए एंड गरते हैं थैंक्यू